हेलो दोस्तों नमस्कार तो आज फिर से स्वागत है आप सबों का एक नई वीडियो में नई जनकारी लेकर तो जी हाँ दोस्तों आज का जो वीडियो है वो वोटर कार्ड में करेक्शन यानि की वोटर कार्ड में घर बैठे आप किस परकार से सुधार करेंगे तो जैसा कि दोस्तों आप अपना या आप अपने घर के किसी भी सदस्य का भोटर कार्ड में जन्मति थी नाम, पता, जेंडर या उनके हस्बेंड का या उनके पिता जी का नाम करेक्शन यानि कि सुधार किस परकार से करेंगे वो भी बिलकुल फिरी में उसी के बारे में और आंत तक जरूर देखिएगा तभी आपको पता चल सकेगा कि वोटर कार्ड में करेक्शन कैसे किया जाता है तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं वीडियो स्टाट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बारा हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा चैनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे सेर भी कीजिएगा ताकि और भी लोग को इसके बारे में जनकारी मिल सके तो चलिए दोस्तों आज हम आपको लाइब दिखाएंगे कि वोटर कार्ड में किस प home page इस portal पे हम आके इसमें login हो चुके हैं तो इसका link हम आपको अपने वीडियो के description में दे देंगे वहाँ से जाके click करके आप इस portal पे आ जाईएगा portal पे आने के बाद यहाँ login का option देगा उसमें login हो जाईएगा login होने के बाद यहाँ देखिए feel forum 8 इस पर आपको click कर देना है उस पर click करने के बाद यहाँ आप अपने घर के किसी भी सदा सिखा तो अगर आप अपना correction करना चाहते हैं तो self वाले पे click कीजिएगा और किसी ओधर का करना चाहते हैं तो ओधर वाले सेक्षन पे किलिक कीजिएगा फिर यहां उनका आपको इपिक नंबर टाइप कर देना है तो चलिए हम उनका इपिक नंबर यहां पे फिल कर देते हैं इपिक नम्मर फिल करने के बाद सब्मिट वाले सेक्षन पे किलिक कर दिया अब उसके बाद ओक्के वाले पे किलिक कर दिया तो चलिए हम ओक्के वाले पे किलिक कर दिये तो ओक्के वाले सेक्षन पे किलिक करने के बाद कुछ next page इस परकार से open होगा तो यहाँ पर देखिए दो नमर में दिया गया है correction of entire age in इसी पर आपको click कर देना है यानि कि हमको सुधार करना है तो दो नमर वाले पर click करने के बाद ok वाले section पर आपको click कर देना है जैसे ही ok वाले section पर click किजीगा आपको next page open हो जाएगा तो यहाँ से आपको क्या करना है scroll को उपर कर देना है scroll उपर करने के बाद अब इनका अधार number यहाँ आपको select कर लेना है यह ऐसे select नहीं होगा यहाँ पर देखिए next का option दिया गया है तो next वाले option पर click किजीगा तब यहाँ पर आपको सारा box जो है open हो जाएगा तो यहाँ अधार वाले section पर click किजीगा और उनका अधार number यहाँ fill कर दीजीगा अधार number fill करने के बाद उनका mobile number भी यहाँ fill कर दीजीगा select पर click करके mobile number fill कर दीजीगा ताकि जब उनका voter card correction हो जाए तो download करने में आसानी रहे ताकि इसी number पर OTP जाए और बहुत ही easily तरीके से आप download कर पाएं तो दोस्तों water card की इस परकार से download किया जाता है वही mobile से या laptop से इसका video मैंने बना कर अपने channel पर upload कर दिया है वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं तो चली ये दोनों data पहले हम fill up कर लते हैं उसके बाद आपको आगे का process दिकलाते हैं तो दोस्तों ये data हमने fill up कर दिया है अब क्या करना है scroll को उपर करना है तो उपर करने से पहले फिर यहाँ पर आपको next वाले section पर click कर देना है जैसे ही next वाले section पर click किजिएगा यहाँ पर देखिए आपका किस चीज में correction करना चाहते हैं name, gender, dov, religion type, relative name, address, mobile number, photo इन में से जो आप correction करना चाहते हैं उस पर आप click किजिएगा तो वो चीज यहाँ पर खुल जाएगा जैसे के यहाँ पर हम dov यानि date of birth किलिक किये तो यहाँ date of birth खुल गया और इनका हम husband का नाम change करेंगे तो यहाँ पर देखिए husband का नाम यहाँ पर आ गया तो इनका husband का नाम जो है गलत है तो यहाँ पर हम correction करेंगे तो चलिए इस data को भी हम पहले fill up कर लेते हैं उसके बाद आगे का process दिखाते हैं तो चलिए दोस्तो date of birth कैसे select करना है यहां calendar वाले section पर आईएगा calendar वाले section पर आने के बाद यहां scroll को नीचे किजिएगा आप अपना years देख लिजिएगा आपका years कहां पर है और उसके बाद यहां से month select करकर date select कर लिजिएगा फिर उसके बाद जो उनका नाम है वो यहां सही से आपको type कर देना है तो चलिए इनका नाम हम सही से type कर दिए जैसे बाहर click किजिएगा यहां automatic हिंदी में आ जाएगा तो हिंदी में आ गया अब यहां पर उनका जो surname है तो यहां surname भी हम type कर देते हैं तो यहां देखिए surname भी हम type कर दिए अब उसके बाद क्या करना है scroll को ऊपर करना है scroll ऊपर करने के बाद यहां से आपको document upload करना है तो यहां से हम date of birth के लिए अधार कार्ट देना चाहते हैं तो अधार काड पे क्लिक कर दिए और चूज फाइल पे क्लिक करेंगे अब इनका जो अधार काड है वो हम कहां पे रखे हैं वो यहां से अपलोड कर देना है तो चलिए यहां से हम इनका अधार काड भी अपलोड कर दिए अब उसके बाद इनका जो रिलेजन नेम करेक्शन ह हुआ है उसमें आप क्या डोकुमेंस देना चाहते हैं तो यहां पे भी हम अधार काट को सेलेक्ट कर लिए अब उसके बाद नेक्स्ट वाले आप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहां पे इनका प्लेस पूछा जाएगा तो यहां से इनका प्लेस आपको टाइप कर देना है तो चलिए हम केपचा को फील कर दे रहे हैं केपचा फील करने को बद प्रिभीव एंड सम्मिट वाले सेक्शन पर अप क्लिक किजिएगा तो यह देखिए फिर से हमें केपचा फील अप करने को बोला जा रहा है क्योंकि बहुत लेट हो चुका है दोस्तों तो यहाँ पिर भीव एंड सम्मिट वाले सेक्शन पर हम कलिक कर दिए अब यह जो पेज यहां फे देख सकते है कि आपका डाटा जो है जो चेंज की है हो सही है न यह गलत है तो यहाँ से अगर गलत है तो किप इडिटिंग में कलिक किजिएगा अगर सही है तो यहां submit वाले option पे click कर दिजिएगा तो चली हम पहले check कर लेते हैं तो चली दोस्तों मेरा सारा data सही है तो यहां हम okay वाले पे click कर दिए फिर यहां से पूछ रहा है You are sure you want to submit this forum तो यहां से हम submit करेंगे मैं sure हूँ कि मेरा सारा data सही है तो यहां सवले section पे click कर देंगे तो यहां पे देखिए इनका जो forum है reference number मिल गया है अब इस reference number को आप click के दे दीजिए या download acknowledgement slip जो है इससे download कर लिजिए download करके आप अपने customer को print करके दे सकते हैं या आप अपना कर रहा है तो आप अपना save करके रख सकते हैं ताकि जो reference number आपको मिला है तो आपको पता चल सके कि आपका जो water card correction हुआ या नहीं या कहां था कभी process चल रहा है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमारे comment box में comment करके जरूर बताईएगा तो चलिए मिलते हैं एक next वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर तब तक के लिए जय हैं दोस्तों